आपको तो खुशी हो रही होगी कि आपके तीनों बेटे फौज में चले गए इश्वर ने बहुत बड़ा दिल दिया है पिताओं को लेकिन वही इश्वर जाने क्यों माँ को दिल देने के मामले में खिंजूसी कर बैठा तीन बेटे हैं मेरे तीनों फौज में लाग समझाने के बाद भी इस दिल की डरने की आदत चाती ही नहीं और डरे भी क्यों न तीनों बेटे सीमा परें अशोक बड़ा है न सबसे समझदार है आपके जाने के बाद दोनों भाईयों के लिए पिता बन गया हो आज अपने बाईयों की एक एक बात का ध्यान रखता है वो और विनोद बड़ा ही जजबाती है बच्चों का सा दिल है उसका मगर दिखाता ने हर चीज छुपाता है मूँ से वो चाहिए न बोले लेकिन जानती हूं मैं मेरी हर तकलीफ पर गर में सबसे ज़्यादा परशानी उसे होती है थोड़ा पागल भी है सोचता है कि घर में जितना प्यार बड़े अशोक और छोटे प्रमोध को करती हूं मैं खुटना उसे नहीं करती आप भी बोलिए ऐसा हो सकता है क्या प्रमोध बच्चा है उसका ज्यादा ध्यान रखना पड़ता है मुझे अब आपका वही प्रमोध अपने भाईयों की तरह अफसर बन गया है आज पंगला देश में लड़ रहा है वो मर के भी कुछ इंसा यहाँ जिन्दा रहते हैं दोस्तों बतन पे जो मर मिट सके उन्हें शहीद कहते हैं दोस्तों मुल्क है जज़बा मुल्क है मज़ब मुल्क है अपनी आत्मा कोई नहीं कर पाए हमारी एक ता का खात्मा है दुश्मन की शिकस्त तै हाँ दुश्मन की शिकस्त तै मुल्क है अब हम लिखतेंगे खबर मिली है कि बंगलादेश सेक्टर के मैमन सिंख्षेत्र की लडाई में पाकिस्तानी सेना के खात लगा कर किये गए हमले में हिंदूस्तानी सेना की फिफ्थ गोर्खा राइफल्स की फिफ्थ बटैलियन के दो अफसर और पंद्रा जवान शहीद हो गए और बड़ी सं हेलो एक्सचेंज, गेट मिस पैरो, हेलो मेजर विनोद भनोट बोल रहा हूं सर, सर अबे भी खबर मिली है कि बंगलादेश के फिफ्थ गोर्खा के फिफ्थ बटैलियन पर हमला हुआ है, सर मेरे यंगर ब्रदर पंवी, आम सारी, लेटनेंट प्रमोद भनोट भी उसी ब है सर, लेटनेंट प्रमोद भनोट सर, राइट सर, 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 डॉन फॉरी, सब ठीक हो जाएगा, कि बंगलल अड़, आड़ आखेशक के सफ्थाने, प्रमोद को भंगलने कंट भी है, जयए पर्मोद को बता नहीं है, जयसे ही पता चले भाम आपको बताएँ गे जी कि'm हलो जी नहीं जी प्रमोद का कुछ पता नहीं है जी हम आपको बता देंगे जी पता नहीं क्या हाल होगा मेरे प्रमोद का मामी जी आप बेफिकर रही है प्रमोद ठीक होगा अरे ठीक होता तो ऐसे एक के बाद एक फोन ना आते रहते अजार दफा मैंने मना किया था कि ना बेजो उसे फौज में लेकिन आड़ गे दोनों भाई अरे अपनी जित के आगे किसी की चलने भी तो नहीं देते ना विनोट की जादा जीद रही थी वो बचपन से उसे शेह देता रहा है मतनी कैसा होगा मेरा प्रमोट ठीक है ना तिरी बात हुए उससे मा मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूं मगर मगर क्या डंक से कोशिश कर चुटी लेके उसे मिलने चला जा मिल क्या उससे ना मिल के ना तू उसे वापस ही ले आँ मा मेरी बात तो सुनो प्रमोट को हाँ का हुआ है कुछ पता है तुझे ने इस न के परिशान हुई यूनिट में बात हुई है मेरी मा ठीक है वह और नहीं लाने वाण वाले तो या तुम्हारे विनोथ को में तुमारे पास तुमारे यह लड़ यह थि कि तीन तीन बेटे हैं मां तुमारे कोई ना कोई तो बचेगा ना वहां तो घर के घर उजड़ गए हमें भी अपनी चांद की फिकर है मगर मगर फर्स नाम की कोई चीज होती है मां त्यांद्र क्या अपना है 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 हलो हलो विनोद अशोख भहिया शिलॉंग मिलेटरी हॉस्पिटल नो बात हुई थी मेरे जखमी है वो एक पैर शायद काटा पड़ेगा उसका मैंने मा को कुछ नहीं बताए तेरी बात हुई क्या गर पे विनोद विनोद कन्यओं मी हाँ, ममी से तुम्हारी बात हो तो उन्हें कुछ में बताना प्रमोद को प्यार जो इतना करती है न देख विनोद, वक्त बहुत खराब है जोश को थोड़ा काबू में रखना विनोद हम लोगों को एक दूसरे की बहुत ज़ुरत है और मैं नहीं चाहता कि हमारे घर में मातम का कोई भी मा होला है मातम तो अब मान कर रहेगा लेकिन उस पार वक्त खराब होना अब दुश्मनों का शुरू हुआ है प्रमोद की कुर्बानी खाली नहीं जाएगी इस पोस्ट से बड़े खुबसूरत नजारे देखने को मिलते हैं जी जनाब कलीम क्या नियूज है जब जब आप हाथी माधा पोस्ट पे आके सवाल करेंगे आपको एक ही जवाब मिलेगा बरी बरी गुड नियूज है तल से लेके अभी तक इंडियन आर्मी की तीन गाडियां और साथ में एक पेट्रोन का टेंकर उड़ा दिया है पूरा रोड ब्लॉक कर दिया है जनाब श्री नगर से लेके लेह तक कोई आजा नहीं सकता कश्मीर के टुकडे कर रहे हो जनाब छोटा सा ओफिसर हूँ कश्मीर के टुकडे करना मेरी जिम्हदारी है आप बड़े अफसरां से कहिए न नहीं सारे हिंदूस्तान के टुकडे करते हैं हमने सुना है कि पंजाब बल्टन के साथ गुर्खा भी शामिल होकर अटैक की तयारी कर रहे हैं जनाब अगर इनका बस चले न तो यह पूरी की पूरी आर्मी लगा दे इस हथी माथा पोस्त के लिए लेकिन जानते हैं कि जब तक हम यहां मौजूद हैं इनको तो चैंसे नहीं रहने देंगे यह तो खुशकस्मती है हमारी कि 65 की जंग के बाद यह पोस्त दुबारा हमारे हाथ लग गई वाजनाब कश्मीर का दिल है यह अब ता उम्र नासूर की तरह तकलीफ देती रहेग कि यह पोस्त कश्मीर के दिल को वाजनाब अरे जूटा घमंड है इन दुस्तानियों को जनाब कहते हैं कश्मीर इनकी सल्तनत है एक बार जब हाती माथा का नाम आता ना तो इनका सर शर्म से जुग जाता है अमा कलीम जी जनाब यह इतनी आसानी से इस पोस्त पर रहने नहीं देंगे हमें इंडिया के प्राइब मिनिस्टर ने डिक्लेयर किया है कि 17 दिसंबर आठ बजे से सीज फायर होगा उससे पहले पहले यह इस पोस्त पर कब्जा करने की पूरी कोशिश करेंगे नहीं जनाब इस साल का 17 दिसंबर तो छोड़िये आगे आने वाले 100 साल के बाद का 17 दिसंबर भी इनको हाती माथा तक नहीं पहुंचने देगा हिंदुस्तान की मिट्टी ने तो एक भी ऐसा जाबास पैदा नहीं किया है जो इनके हाती माथा तक पहुंचने वाले खाब की तामील कर सके आमीन जनाब करते रहो इनकी पोजेशन पर फायर आगे ने बढ़ने देना इने फायर कि अजाब जी चलिंग सब्सक्राइब यह जल्दी चलो श्याओ साबने आपको प्लाइब जल्दी श्याओ साब अरे श्याम बादूर शाब जी को कोई परवाई नहीं इदर धूम उदर धूम भम फट रहा हैं शाब जी ऐसे बैश्ठा जैसे दिवालें पटा का फुट रहा हो शाब जी परशान है उनके छोटे भाई को बंगला देश में चोट लग गई है ओश्याम बादूर इसलिए तर शाब जी आज कल गुप चुप बैठे रहते पशुपती नात किसी के घर में कोई तकलीफ नहीं दें अच्छा इसी तरह परथाना करेंगे तो पाकिस्तानी शहीद होना है तो लड़ते हुए शहीद हो विणोद दुश्मनों की गुलाबारी के बीच खड़े खड़े नहीं इंडियन आर्मी के एक एक जवान एक एक अफसर को त्यार करने में कितना पैसा कितना वक्त खर्च करती है सरकार कुछ उमीदे होती है उन्हें हमें यहां बॉर्डर की सिकुरिटी के लिए भेजा गया है ना कि अपने परसनल एमोशन में खोकर मरने के लिए सर कभी कभी परसनल एमोशन्स इंसान की सेंस अफ ड्यूडी को बढ़ा देते हैं मेरे भाई की चोट जितनी परसनल है उससे कहीं जादा एमोशनली हर्टिंग और परसनल है वो चोट जो हाथी माता पर बैटकर पाकिस्तानी सैनिक हमें दे रहे हैं यह नहीं कहूंगा सर कि भाई के पैर कटने का कोई दुख नहीं मगर उससे बड़ा दुख यह है कि हमारे पैर अभी तक हाथी माता पर नहीं पड़े पंजाब परटन दुश्मन पर हमला कर रही है विनोध और जल्द ही उन्हें पैरों के नीचे रॉन देगी जो काप हुमें मिला है हम बहुत अच्छी तरह से कर रहे हैं एक मौका मुझे दे कर देखिए सर हाथी माता हमारा होगा वक्त आएगा तो मौका तुम्हें भी दिया जाएगा मगर उससे पहले अपने आप पर सेयम रखना सिखो विनोध सार्व माजी पुजा कर रही है तो द्यान भगवान में लगाईए फोन में नहीं हलो हलो कामीनी कैसी हूँ ठीक हूँ आप कैसे है प्रमूध का फोन है जी ममी जी आप पूजा केजिए कामीनी एक बुरी खबर है ममी को मत बताना भी प्रमूध का पैर जानती हूँ जानती हूँ प्रमूध के मंगेतर के घरवालों ने शिलॉंग हस्पिताल से पता कर लिया है उनका फोन आया था एक अचीव सा रेक्शन था विनोध लगता है वो इंट्रस्टेड नहीं है क्या लेकिन क्यों प्रमूध की मंगेतर ने समझाया ने अपने माबापको समझाया क्या कर सकते हैं विनोध आखिर उसकी जिंदगी है वो जिस तरह से बिताना चाहिए जिसके साथ बिताना चाहिए तुम उनकी तर्वदारी कर रही हो अगर यहां लड़ाई में मुझे कु मैं अपने प्यार पर आपको भरोसा नहीं देरा सकी कामिनी बस अब और कुछ मत कहिए कोई अशुबात मुझे मत नहीं का लिए इतना याद रखिए कि आपका कोई इंतिसार कर रहा है विनोद सार रिलाक्स थोड़ा आराम कर लो आगे बहुत काम करना है तुम्हें I didn't get you sir हमारी बटालियन को हाथी माता कैप्चर करने के ओर्डर्स मिले हैं यह काम तुम करोगे तुम हाथी माता पाउच कर पीछे से हमला करोगे आपकी कमपनी हाथी माता टॉपर सत्रा डिसंबर तेरा सो बजे तक कबजा करेगी और दुश्मन की धज्जिया उडातेगी सर एंड रिमेंबर विनोध सत्रा डिसंबर आठ बजे सिस्वायर होगा खुछ घंटों की देरियां जिन्देगी भर तकलीफ का कारण बन सकती है दोट वरी सर सत्रा डिसंबर आठ बजे से पहले हाथी माथा पोस्ट हमारा होगा पुजिशन लेते ही तुम हमें इंफर्म करोगे ताकि एक साथ दोनों तरफ से हमला हो सके और इस लड़ाई का सबसे बड़ा हत्यार होगा सर्प्राइज सर एक बात और याद रखना कि इस लड़ाई में सिर्फ लिफ्टनेंट प्रमोध ही खायल नहीं हुए है मैं जानता हूँ कि सिर्फ मेरा ही भाई दर्द से नहीं तड़प रहा है बहुत सारे लोगों ने कुर्बानिया दी हैं उन्होंने हमें अपनी जिंदगी दी है हम उन्हें मुस्कुराने की वज़ा देगे प्रमोध है अब दूब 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 और उन्हें हमें अपनी जिंदगी दी है हम उन्हें मुस्कुराने की वज़ा देगे एक अचीब सा रेक्शन था विनोध लगता है वो इंट्रेस्टेड नहीं है तुम उनकी तर्मदारी कर रही हूं अगर यहां लड़ाए में मुझे कुछ हो जाए तो क्या तुम भी मुझे छोड़ दोगी एक पैल शायद काटा पड़ेगा उसका क्या बात है और यहां तक मुझे याद है शायद आपकी शादी से पहले कमरा मेरा भी था नहीं अरे इतने जल्दी सो भी किया तुम अरे ओट ना अरे विनोध उठाबाई बहुत देर तर पम्मी अपने कमरी से उठाए तो यहां के सो गया है मम्मी मैं बहुत नीन में हूँ देख बाने ना बना मुझे पूझा करनी है जल्दी कर तो माता जी पूझा हमारी ध्रोड़े ना करनी है अच्छा जी हम पूझा करें और आप लोग यहां अराम से सोए चलिए भी उठिया ना वैसे भी छुट्टी आयो तो यह नी मा के साथ बैठके दो मिनट बातें कर लें और माता जी जो महीनों की नीन आखों में भरी हुई है वो तो पहले पूरी कर लें बाते तो हम फिर कर फॉच के नौजवान यहां घोले बेच के सो रहें पता है कुछ बार्डर पे क्या चल रहा है सारे के सारे पाकिस्तानी बार्डर पर आके एकटे हो गया पाकिस्तानी लो उड़ गई नीन मुझे नहीं पता था कि मां की डांस इसा दिन बच्चे पर अबार असर करेगा उडालो मजाक पर हम जैसी माई अगर तुम्हें खिला पिला के तगड़ा ना बनाती न तो ये बातें न होती ठीक है ठीक है मां मान लिया इंडियन आर्मी तुमारे बरोसे खड़ी है बस मैं ही तुम्हारा सारा दिन सिर्खाती रहती हूं न है पहले इंतजार करते रो कि बेटे छुटी कब आएंगे फिर इंतजार करो कभी इन्हें फुरसत मिलेगी दो घड़ी मां के साथ बातें करें पर नहीं देश की फिकर पड़ी है ने मां को क्या हो गया हम तेरी वज़े से ममी नराज हो कर गई मेरी विज़े से क्यों मैंने के कहा भिया चला आप तुना एक्चली वैसे दो भी यह क्या दर रहा है पाड़ी साम्धान है कि आराम से अग्यों हमारी कंपनी को आदेश मिला है कि इलाका हाती माता पर कब्जा करना कि ख़बर दुश्मन के बारे में कि पाकिस्तानी सेना के एक कंपनी इलाका हाती माता पर तैनाथ है अभी तक हमारे ब्रिगेट के दोनों बिटैलियन के हमले काम्याब नहीं हुए है खबर अपने बारे में भारत सरकार ने 17 दिसंबर 200 बजे से युद्विराम की घोशना की है अगर उस समय तक हमने हाती माता पर फते नहीं की तो वो इलाका भारत को एक काटे की तरह चुपता रहेगा मिशन है इलाका हाती माता टॉप पर कबजा 17 दिसंबर 1300 बजे तक तरीका हमारी बेटैलियन उत्तर से दुश्मर पर हमला करेगी और हमारी कमपनी शंगु नदी पार करके दुश्मर पर पीछे से वार करेगी और इलाका हाती मात टॉप पर कबजा करेगी और वेपन्स फ्रन्ट एमुनेशन और फर्स्ट लाइन साथ होगा रात का खाना खाया होगा और सवेरे का साथ होगा कोईशक कोईशक शंगु नदी खतरनाक है अगर साथान नहीं रहे तो सीधा वाया पाकिस्तान हिंद महासागर में मचलियों के बीच मिलेंगे हम लोग मैं जानता हूँ मेरी तरह आप मेंसे कई ऐसे हैं जो कई रातों से सोई नहीं कि बहुत कुछ खोया है इस लड़ाई में हमने अब पाने का वक्त है आप मेंसे कई यह सोचते होंगे कि मेरे अंदर की बदले की आग मेरे भाई की वज़ा से है इंकार नहीं करूंगा लेकिन फर्क सिर्फ इतना है कि आज मेरे लिए मेरा परिवार कई करोड हिंदुस्ता पानियों का है जो दर्द मैं जेल रहा हूं वही दर्द दुश्मनों को देना है उठना है लड़ना है लाशय बिचानी है एक एक जवान एक एक अफसर की मात का बदला लेना है आईये मेरी आवाज से आवाज मिलाईये और हिला दीजे कार्गिल की इन चोटियों को आईया आईया सरहद पे हो या राहों में हमेशा हमें ये याद आता है सरहद पे हो या राहों में कभी मा की मम्ता में ढल जाता है कभी महबु बापन कितना पाता है दुख में दिल का सहारा है ये दुख में दिल का सहारा है ये प्यारा नशेमन हमारा है ये वतन ये वतन वतन ये वतन जी जान से हमें प्यारा है ये वतन जी जान से हमें प्यारा है ये वतन बल बाहदूर ये बड़ा सोच वेचार कर रहे हैं बहुत मायूस हो क्या बात है अगर मैं उदर गिर जाओंगा तो गिला हो जाओंगा ना बल बाधूर तुम गिले होने की चिंता मत करो क्योंकि अगर तुम शांगु नदी में गिरे तो सिर्फ गिले नहीं होगे उसमें ढूब जाओंगे हां अरे माने इसको तेरना सिखा दोया हे भगवान दो तिन रास्ता दिला दो आच्छा वाला जहां सांगु नदीन आये जनाब क्या बात है काफी परेशान लग रहे हैं मैंने सुना है कि गुर्खा रेजिमेंट में कुछ हल्चल हो रही है ठीक नहीं लग रहा है मुझे कुछ जनाब पाकिस्तानी फॉज हर वो हल्चल बंद करना जानती है जो उनकी अफसरान को पसंद नहीं इतनी शेलिंग करवाऊंगा कि इनकी सारी हल्चल खत्म हो जाएगी एक्स्कूज मी हेलो किलो यूनिफर्म टार्गेट गिल्ट रेफरेंस नाइनन फोर एट फोर नाइन टू एनिमी कॉंसेंटेशन और गंस तू राउंस पर गन फायर लगता हमारे इरादे के ख़बर होगे है उनलोगों को इंसान मौथ को अपने सामने आता देख पांगल सा हो जाता है आर लो आर लो उटबल शेलिंग बंद हो गई है थोड़ी देर आऊ रोक लेते हैं दूसमान लोग को शेलिख आए कभी भी एक आदा भम लोगोगें ऑ सभक हो अगल talk चलो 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 आगे वनो और कि आख Championships जो को नहीं एए पहला एमई यह नदी है मैंने ही चाहता कि इसके साथ चलते वक्त मेरे जवानियों की गिंती कम हो कोई टॉर्च इस्तमाल नहीं करेगा सिर्फ एमर्जेंसी में शेड़े टॉर्च इस्तमाल की जाएगी माइंडिट ओनीन एमर्जेंसी सर और हांडा तुम नंबर तीन प्लाटों के साथ रहोगे और गेट अवे में नुक कीजिए ताकि अगर हम किसी मुसीबत में पड़ जाए तो वह स्यों साब तक हमारी ख़बर पहुंचा से ओके सर्थ ओके मूव कि अशोक बोल रहा हूं हां बह्या कैसे आप हा मैं मैं बरकु ठीक हूं सुनो कामनी मैं दो चाल दिन मैं प्रमोट को लेके घर आ रहा हूं तुमने उसके पैयर के बारे मां को अभी तक कुछ बताया तो नहीं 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 बहया मेरी तो कुछ बोलने की हम्मत ही नहीं हुए भाया अभी तो आप ही को आकर और हां कामनी एक बात और बतानी थी तुम्हें लेकिन तुम कप्राना मत विनो देख बहुत ही खतरनाक मिशन पर जा रहा है अगर तुम्हारी बात हो उससे तो समझाना उसे की दिमाग थोड़ा थंडा रखे जी भाया हमेशा खून सवार रहता है उसके सर्पे एक तरफ तो पर में की हाला तो दूसी तरफ मामी मामी जी आप परेशान बिल्कुल मत हो यह मा तो मोट की हाला तो एक दम ठीक है उसकी उसकी जान बचाने के लिए बहुत ज़ूरी था मा तीन बेटे हैं मे हेला नहीं है और वो जैसा भी है मेरे पास आ रहा है फिरो उसे कहना खात्र मोल लेने से पहले उसे मेरा ख्याल नहीं आया उसे चोट लगेगी तो दरफ काम होगा क्या मुझे मुझे जान की परवन नहीं है क्या मुझे उसे कहना अपने हिस्से के कुर्बानी दे दी मैंने मुझे पम्मी का बदला नहीं चाहिए देख उसे टरफोग कहें काहिर कहने दे कुछ भी लोगों को उसे कह तू लोटा उसे कह वो लोटा माँ माँ रभा बंद कर ये सब बंद कर रोग दे इसे माई तो इस तरफ भी है और उस तरफ भी है फिर ये लणने वाले क्यों नहीं समझते की नहीं हो रहा है अगा तो बंद कर अरे चॉछ बंद करने एक अरे समझ दिखाई देगा चलब हम पकड़ड़ चलब और जल्दी ओर टॉर्च बंद कर साबने देखने ना चल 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 शावाश चल शावाश बज़ जा आईए आईए संभाल के चलो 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 चलीए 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 आराम से जनाब वैसे तो गोर्खा रेजिमेंट का आगे बढ़ना नाम्मुम्किन है क्योंकि एक तरफ शांगू नदी और दूसी तरफ हम लेकिन जनाब फिर मेरा ख्याल है कि बटालियन हेड़कोर्टर से मदद मंगवाली नहीं चाहिए बटालियन से मदद आते हैं ते बहुत देर हो जाएगी अपने खून की आखरी बून तक वो काबला हमें ही करना है पर घबरावमत इन्शाल्ला जीत हमारी ही होगी आमीन जनाब जान देनी पड़ी तो दूँगा मगर इंदुस्तानियों का जंटा इस साथी माथा पर नहीं फैरा रहे जोगा शत्तरह दिसंबर रात आठ बजे सिर्फ पंद्रा घंटे और सिर्फ पंद्रा घंटे मैं अपनी प्लाटून के साथ रहूंगा सुबिदार हम लोग एक के बाद एक अटाक करेंगे ओके को यह आ रहा है साथ मुझे छोड़ दो मुझे मत मारो आपको लगी किसम आपको आपके फुकुवार की किसम कौने तु का जा रहा था मैं करीव आद्मी हूजी मेरा नंबर है जी शुरान में पुचीश-पुचासी सभाई अली मुमत तीन दो पुझाब फेल्ट पको के सिला स्वाल को मेरी पहल की शादिय जी मुझे जान ले दो मुझे माद वारो इसमें क्या है है क्या है कुछ नहीं है जी अपनी मौत कर समाल ले जा रहा था जब ना मेरी मॉध की वज़वत था तोजे मार कर मुझे मिलेगा भी क्या सही है जनाब आपको दुआ देगी जी पचे छोड़ दिजी मुझे मत मरिये जनाब मुझे मत मरिये जुपकर नहीं तो यही मार के शांगु नदे में डाल दूगा ओपर कितने हैं ओपर जी पहले तो पूरी बठालीन थी जी अभी वो स अबूब यह कंगा जी बीकार में मारे जाएंगे जी आप लूग उपर ना जाए जी हुन्ट में तेरी हिंद की सहें किसेंद मोथ है फिर भी आपनी पोष्च बचाने की सोच रहा है उन्पर जो बैठे है न वहनापनी मौत को खाव नहीं होगा हमें है लेकिन हमारे मौत क जजबा भारी पर रहा है, पता हाथी मादा का है, पता हाथी मादा पोस्ट का है हाथी मादा भी एजी चल, अपनी पोस्ट में ले चल, चल, अंजब इल्ले कोशित की तो भेजावड आदूगा चल अलाट रहा है, और पुलंदुरे! अब्रक्ला कोशित की तूचिंट हेलो विक्टर फर गॉल्फ ओवर गॉल्फ फिक्टर ओवर हेलो विक्टर फर गॉल्फ हम लोग मंजिल के नजदीग है आप लोग उतर दिशाव से दुष्मन को आटलिरी फायर से इंगेज कीजिए ओवर गॉल्फ फिक्टर विल्फ आउट दुष्मन हिदोस्तन फौजी ने हमला कर दिया अपने साथियों के हादों से मार अपनी साथियों से यफ, से यफ! से यफ यफ जढ दो वरो दो लुए हो बह ए घागी वेह इपाने फवेड़क जवेड़क जशेध अजब अजब वेवग जब जब झाल के लगेए जय när प्रेत हो मैई कि समें अ। ोंझ अप्रूবण ऐसे चैले काई से हुआ एडू 늦ाउनिता मैं याल जिजरे कि या करते है त्सको भी एक पिलली उत्छ प्रूसम हो एक आर पिलल्ग आर्ड़्हरी आर्ड़ मह भसंचिमाता है देंब कार सेंब कार स reign कॉछाडड कार सुर्सY टार देंब कार नेंग वो ये गॉजजए में वे एंद धॉजजए अ वीजए वे वे उेगा प्रैना येपन के विए सब्सक्ताई अणे कि अवे कि अॉजए में नहीं कि अजए हाग थे येए येज रिजए जिए आप प्रैना अव बाखिए वे वे वेग में दॉजए हाँ कि अमदे और कि अमदे ल headset कि अपक रि आपक राक रहा ह आट वती अत्मेर को बती। आटे आट करी किस्तांगा आट आट आ आट किस पहुआ है हाथ यहां पांपकिस्टान का जहीं ही दऺनًखता हूं आसरा यह Förमांपर से गवल दाक्स्टान मैं विरोन सान। को अने का आधी बदा त्यारा है हॉ पो पतो कि अच्याए को जोड़ा कु दो कुछ कोदेमें की आमसितनु है का अन की कुरा क स्म deg ja भारत माता की शोएर् सब्सक्रादि के रुकूर्टकरद की शेड वी कृणत के शोओ तो करूत सब्सक्राद के अमस्राद की श钟 अलबाधूर है सर्साइब सै अबत्वार जय लगरारा ना नहीं साथ पत्तो झर्रें लडाई में चलेैंगे सात्व tribun अरिकोट घुरु को रख्दाश की जे आलोट पहुता की जे जे प्रमोद तेरा और हर शहीद का बतला पूरा हो गया अब तो सब ठीक हो गया न मा बस हमारा विनोद अब वीर चक्र विजेता हो गया अब फकर है मुझे और शुकरती इस बात का है कि यह ठीक्ठा का लोट आया वो पम्मी घर आगया है ना बहुत बहुत याद कर रहा था तुझे कि कि झाल झाल सुबह सुबह जब सबसे अच्छे नहींद आती है तो मेरे साइड में आकर सोजाता है और कधों की तरह ठांगे मारता है मिलकर नहीं जाएंगे विनोद भीया फॉजी हैं आप एक्टर नहीं है पता चलता है कि आप जबर्दस्ती मुस्कुरा रहे हैं हाथी माता के लिए कॉंग्रेट्स भाईया जिस दिन इस पैर पर चोट लगी नविया बहुत रोया था मैं बार-बार ये सवाल उटता था कि ये सब मेरे साथ ही क्यों है भगवान और उपर से जब यार दोस्त आ आ कर हम दर्दी दिखाते थे कि सब ठीक हो जाएगा तकलीफ और बढ़ जाती थी क्या ठीक हो जाएगा कैसे खटेगी ये सारी जंदगी बोज़ बन कर लेकिन अब सारी शिकायतें दूर हो गई मैं जानता हूँ मेरे दर्द ने आपके अंदर एक आग लगाई है और उस आग ने दुश्मनों के होसले जलाए हैं मुझे कोई अफसोस नहीं है मेरा पैर चला गया पैर गया पर आपने आपने देश को हाथी माता तो जिता कर दिया कि अधने दूखे आपने ढूंब बाई दूखे लिए और वाहाई है प्युश्मनों के जापके लाई है कि अबाए है अपके और आपके अवस्दाना